मा की आवाज मा ने देखा कि आज उसका छोटा बेटा पता नहीं कहां चला गया था जबकि वै कुछ देर पहले यहीं पर खेल रहा था अब पता नहीं कहां पर है मा उसे सभी जगा पर तलाश करती है लेकिन वै यहां पर नहीं है वह सोसती है कि पता नहीं किसके साथ गया है वह बहुत परिशान लग रही थी वह सभी लोगों से पूछती है कि उसका छोटा बेटा किसी ने देखा है लेकिन किसी के पास कोई जवाब नहीं था आज वह मा बहुत परिशान थी वह अपने बेटों की खोज में निकल गई एक जंगल की तरफ जाती है जिस जंगा पर उसे लग सकता है कि वहां उसका बेटा जा सकता है वह देखती है कि उसका बेटा किसी जगा पर हो सकता है मा बहुत परिशान थी वह अपने बेटे को आवाज लगा देती है लेकिन उसे नहीं लगता है कि वहां बेटा उसका है अगर वह यहाँ पर होता तो मा की आवाज को जरूर सुन लेता, लेकिन मा की आवाज नहीं सुना रहा था, मा को कोशते हुए वह बहुत दूर निकल जाती है, वह अपने घर वापस आती है, आज उसका बेटा कहीं नहीं मिल रहा है, मा अपने बेटे, बड़े बेटे के पास जाती है, शायद उसे पता हो कि वह के जंगा पर गया है, लेकिन जब उसे पूछा गया तो वह भी मना कर देता है, क्योंकि उसे पता नहीं था, वह कहां गया है, कुछ समय बाद ही एक आदमी आता है, उसके पास उसका छोटा बेटा था, मा उसको बेटे से पूछती है, कि तुम कहां चले गए थे, तभी वह आदमी कहता है, कि यह खेलता हुआ, बहुत दूर निकल गया था, मैंने इसे देख लिया, तभी पता चला कि यह तो आपका बेटा है, इसलिए मैं इसे महां पर से उठा कर आपके पास लिया आया, अब मा को सब कुछ पता चल गया था, मा ने अपने बेटे को समझाया था, कि तुम्हें ऐसे किसी भी कहीं पर नहीं जाना था, अगर तुम ऐसा करते हो तो तुम्हें परेशानी हो सकती है, जिसकी वजह से हमें बहुत दुख होता है, उस दिन मा को लगा रहा था कि उसका बेटा जब तक नहीं मिल पाया था वह बहुत दुखी थी